मेघना अपनी दादी प्रभावती के साथ एक छोटे से गांव में रहती है। मेघना के माता-पिता एक रोड एक्सीडेंट में बचपन में ही गुजर गए थे, इसीलिए उसकी दादी ही अब उसे माँ और बाप दोनों का प्यार देती थी।
उठ जा मेघना बेटी, तुझे स्कूल नहीं जाना क्या? सूरज बाबा सर पर सवार हो गए हैं। मैंने तेरा टिफिन भी बना दिया है।
मेघना हड़बड़ाते हुए उठती है और आनन फानन में तैयार होकर दादी से बोलती है, आज मेरे टिफिन में चार रोटियां ज्यादा डाल देना दादी। वो क्या है ना कि आजकल मुझे भूख ज्यादा लगती है। <laughs>
अच्छा, झूठ बोलती है। तेरे दुबले पतले शरीर को देखकर लगता तो नहीं कि तू इतना ज्यादा खाना खाती होगी। सच सच बता, अपना टिफिन तू किसे खिलाती है? तुझे पता है ना, यह दो रोटियां जुगाड़ करने में तेरी दादी को नानी याद आ जाती है। फिर भी
वो, वो, खैर जाने दीजिए, आज मैं इन दो रोटियों से ही काम चला लूंगी। मेघना अपनी दादी के हाथों से टिफिन लेकर भाग जाती है। मेघना की दादी कपड़े सिलकर अपना और मेघना का जैसे तैसे गुजारा करती थी, लेकिन जब से सबको रेडीमेड कपड़े खरीदने की आदत पड़ी है, उनके यहाँ इक्का दुक्का ग्राहक ही आते थे।
अरे शाम होने को आई, अभी तक एक ग्राहक भी नहीं आया। पहले कम से कम एक ही सही भूला भटका आ तो जाता था। लगता है आज भूखे पेट ही सोना पड़ेगा।
उधर स्कूल से छूटने के बाद मेघना सीधे एक जंगल में जाती है, जहां उसके ढेर सारे दोस्त थे। उसे बचपन से ही पशु पक्षियों से बहुत प्यार था, इसलिए वह अपना काफी समय उनके साथ बिताती थी।
आज हमारे लिए खाने में क्या लाई हो मेघना? मुझे बहुत तेज भूख लगी है, अपना टिफिन खोलो ना।
मेघना उदासी से बोली, आज दादी को मुझ पर शक हो गया था कि मैं अपना टिफिन तुम लोगों को खिला देती हूँ, इसलिए उन्होंने मुझे केवल दो ही रोटियां दी, जो मैंने आते समय सुनहरी मछलियों को खिला दिया। तुम्हें खिलाने को मेरे पास कुछ भी नहीं है।
कोई बात नहीं मेघना, तुम यहाँ आ गई, यही हम पशु पक्षियों के लिए बहुत बड़ी बात है। आज मैं भूखा ही रह लूंगा, तुम चिंता मत करो।
धीरे धीरे समय बीतने लगा। मेघना अब बड़ी हो गई थी, इसलिए उसकी दादी को दिन रात मेघना की शादी की चिंता लगी रहती थी। लेकिन गरीब होने के कारण कोई भी उनके पास मेघना का रिश्ता लेकर नहीं आता था। एक दिन गांव के शिव मंदिर में,
हे भोलेनाथ, आप सबकी मुराद पूरी करते हैं, इसलिए आपका दर्शन करने लोग दूर दूर से इस गांव में आते हैं। सालों से मेरी भी एक मुराद है, इसे भी पूर्ण कर दीजिए प्रभु, और मेरी मेघना की शादी किसी अच्छे से घर में करा दीजिए। मरने से पहले मैं अपनी मेघना का घर बसते देख सकूं, यही मेरी आखिरी इच्छा है।
उसी समय मेघना शिव जी को जल चढ़ा रही थी, तभी उसकी नजर एक औरत पर पड़ी जो चीखती चिल्लाती हुई नदी में डूब रही थी। बचाओ बचाओ, कोई तो बचाओ, कोई है यहाँ पर? उस औरत को डूबते देख मेघना तुरंत नदी में कूदकर उसकी जान बचाती है। ये देख वह औरत मेघना की बहादुरी पर बहुत खुश होती है। मेरी जान बचाने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद बेटी। मेरा नाम उर्मिला है। मैं यहाँ शिव जी का दर्शन करने आई थी। सुना है यहाँ शिव जी सबकी इच्छा पूरी करते हैं। मुझे लगता है उन्होंने मेरी इच्छा भी पूरी कर दी है। क्या तुम मेरे बेटे रवि से शादी करोगी? मेघना शर्माते हुए बोली, लेकिन मैं बहुत गरीब परिवार से हूँ माताजी, दहेज में मैं कुछ नहीं दे सकूंगी। <laughs> तुमने मेरी जान बचा ली है, ये क्या कम दहेज है? <laughs> किसी की जान से कीमती चीज भला इस दुनिया में क्या है? <laughs> मंडप सजता है और रवि और मेघना की धूमधाम से शादी होती है। बूढ़ी प्रभावती का तो खुशी का ठिकाना न था। उसकी सालों की इच्छा आज पूरी हो गई थी।
अरे बैंड बाजे वालों, तुम्हारी अम्मा की अर्थी निकल रही है क्या जो इतना धीरे बजा रहे हो? मारो कसकर कि बाजा ही फट जाए। आज तो ये बुढ़िया खूब नाचेगी। <laughs> मेरी पोती मेघना की शादी है, कोई छोटी मोटी बात थोड़ी है।
छोटे से गांव की मेघना इस बड़े से घर में बहुत खुश थी और उर्मिला और रवि की खूब सेवा करती। लेकिन रवि मेघना को पसंद नहीं करता था क्योंकि उसका अपने ऑफिस की एक कुलीग नताशा के साथ चक्कर चल रहा था।
हाय नताशा डार्लिंग, कैसी हो?
What the hell, ये मैं क्या सुन रही हूँ रवि? तुमने गांव की किसी गवार लड़की से शादी कर ली है?
अरे यार क्या बताऊं, माँ ने अपनी कसम देकर जबरदस्ती उस गवारिन लड़की को मेरे मत्थे मढ़ दिया। मैंने सोचा शायद मोटा दहेज मिल रहा होगा, लेकिन दहेज के नाम पर वहां केवल हवा हवाई बातें ही थी।
उसने मेरी जान बचाई वगैरह वगैरह। खैर, हम तुम अपनी रिलेशनशिप को कंटिन्यू रखेंगे, क्या कहती हो?
नेकी और पूछ पूछ, तो आओ इस संडे मेरे घर, हम खूब मजा करेंगे। <laughs> तुम समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहती हूँ? हरियाली तीज बस कुछ ही दिनों में आने वाला था। मेघना की दादी ने उसे शादी के वक्त जितनी भी साड़ियां दी थी वह सब एक-एक करके फट गए थे। मेघना दिन रात इसी चिंता में खोई रहती कि अब नई साड़ी के लिए किसे कहूं। एक दिन वह झिझकते हुए रवि से बोली, सुनिए जी, हरियाली तीज आने वाली है। हर बार की तरह इस बार भी मैं शिव पार्वती का व्रत रखने वाली हूँ। इस व्रत में सुहागन औरतों को सोलह श्रृंगार कर कर बैठना होता है, लेकिन मेरी सारी साड़ियां तो फट गई है। क्या आप मेरे लिए एक नई साड़ी लेते आएंगे?
ओ मैडम, तुम्हें मेरे लिए व्रत व्रत रखने की कोई जरूरत नहीं है। इतने दिन साथ रहते हुए तुम्हें अब तक पता नहीं चला कि तुम केवल नाम की मेरी पत्नी हो, इसलिए यह एजी ओजी कहकर मुझसे बात मत किया करो।
आप ऐसा क्यों कह रहे हैं जी? एक साड़ी लाने को ही तो बोला है मैंने।
अरे तो जाकर अपनी उस भिखारन दादी से मांगो जिसने दहेज में तुम्हें कुछ नहीं दिया और खाली हाथ तुम्हें मेरे इस आलीशान घर में भेज दिया गंदा करने को। हाँ, बड़ी आई सोलह श्रृंगार करने वाली।
एक तरफ मेघना अनेकों कोशिश करने के बावजूद रवि का दिल नहीं जीत पा रही थी, वहीं दूसरी ओर नताशा मेघना को मारने का प्लान बनाती है और रवि को बताती है। रवि यह सुन बहुत खुश होता है।
वाह नताशा डार्लिंग, क्या प्लान बनाया है तुमने। इससे तो सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी। सब कुछ बिल्कुल फिल्मी सीन की तरह लग रहा है। देखना, इसके रिलीज होते ही हम दोनों का सक्सेसफुल होना निश्चित है। <laughs>
एक सुबह रवि दादी से मिलवाने के बहाने मेघना को गाड़ी में बैठाकर एक सुनसान रास्ते में पड़ने वाली नदी के पास ले जाता है और उसके ऊपर पत्थर बांधकर उसे नदी में ढकेल देता है। मेघना चीखती चिल्लाती हुई नदी में डूबने लगती है। बचाओ, बचाओ, कोई है, बचाओ मुझे, दादी, दादी।
<laughs> बाय बाय मेघना, मेरी प्यारी मेघना।
अब इस देश कभी मत आना मेघना।
रवि हंसते खिलखिलाते हुए वहां से चला जाता है और मेघना पानी में डूबने लगती है। तभी एक सुनहरी मछली डूबती हुई मेघना को उठाकर किनारे पर छोड़ देती है। मेघना होश आने पर देखती है कि उसे ढेर सारे पशु पक्षी घेरे हुए खड़े हैं। अरे अरे तुम सब यहाँ कैसे और मैं कहाँ हूँ?
तुम अपने गांव में ही हो मेघना। तुम्हारे दुष्ट पति ने तुमको जान से मारने के लिए तुम्हें नदी में फेंक दिया था। वह तो भला हो सुनहरी मछली का जिसने तुम्हें देख लिया और हमारे पास लेती आई। अब तुम कहीं मत जाओ और हमारे साथ ही रहो। बचपन में तुम हमारी देखभाल करती थी, अब हम सब मिलकर तुम्हारी देखभाल करेंगे।
सभी पशु पक्षी दिन रात मेघना की देखभाल करने में जुटे रहते हैं, जिससे मेघना थोड़े ही दिनों में भली चंगी होकर अपनी दादी के पास चली जाती है। इधर मेघना को मरा हुआ समझकर रवि हंसी खुशी नताशा के घर जाता है।
मेरी प्यारी नताशा, तुम्हारा फ्यूचर हबी आ रहा है। हमारा प्लान सक्सेसफुल हो गया।
तभी वह देखता है कि नताशा किसी और लड़के के साथ है और उससे पांच लाख रुपए मांग रही है। ए छपरी, सुन, ज्यादा ओवर स्मार्ट मत बन, समझा? सीधे से पांच लाख रुपए निकाल, नहीं तो अभी तुझ पर ये इल्जाम लगाकर कि तू मुझे छेड़ रहा था, तुझे मैं जेल में बंद करवा दूंगी, समझा? ये देख रवि के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहता। उसके पूछने पर वह लड़का बताता है,
ये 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 लड़की बड़ी खतरनाक है भाई, ये यहाँ से भाग जाओ, नहीं तो यह तुम्हें भी बर्बाद कर देगी। यह अनेकों लड़कों से संबंध बनाकर उसे सेक्सटॉर्शन के केस में फंसाकर उससे पैसे ऐंठती है। भाग जाओ भाई यहाँ से, जल्दी से निकल जाओ, भागो यहाँ से। I said go fast.
यह सुन नताशा गुस्से से आग बबूला हो जाती है और चाकू के प्रहार से उस लड़के को मार देती है। रवि ये देख बहुत दंग रह जाता है और वहां से भागने वाला होता है। तभी नताशा उसे भी चाकू मारकर भाग जाती है। रवि खून से लथपथ हो वहीं पर गिर जाता है।
नताशा, नताशा, तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? क्यों?
तभी कुछ लोग उसे उठाकर हॉस्पिटल में एडमिट कराते हैं, जहां रवि कोमा में चला जाता है। <laughs> हे भगवान, यह क्या किया तूने? मेरे बेटे और बहू दोनों को क्यों छीन लिया मुझसे? <laughs> उर्मिला अपने बेटे रवि और बहू मेघना दोनों के चले जाने से बहुत दुखी होती है और गांव के उसी शिव मंदिर में दोबारा जाकर प्रार्थना करती है, जहां मेघना अपनी दादी के संग आई हुई थी। मेघना को जिंदा देख उर्मिला आश्चर्यचकित रह जाती है। अरे तुम जिंदा हो बहू, लेकिन मुझे तो खबर मिली थी कि तुम मर गई हो। किसने बचाया तुम्हें और तुम्हें नदी में ढकेलने वाला कौन था? जिस इंसान को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ प्राणी कहा जाता है उसने मुझे मारा है, और जिस पशु पक्षियों को हम दीनहीन समझते हैं उन्होंने ही मुझे बचाया है। माँ, मैं कुछ समझी नहीं बेटी। कहने दीजिए माँ, अगर मैंने आपको सब सच सच बता दिया तो आप शायद यह सदमा सह नहीं पाएंगी। तभी उर्मिला उसे रवि के कोमा के बारे में बताती है। रवि के कोमा के बारे में सुन मेघना रोने लगती है। शायद उसे अब भी उम्मीद थी कि वह रवि का दिल जीत सकती है, जैसे पार्वती ने शंकर का दिल जीता था। तभी उसकी दादी बोलती है कि
कल हरियाली तीज है मेघना बेटी, अगर पूरे निष्ठा और श्रद्धा से व्रत रखो तो शिव जी और माता पार्वती तुम्हारी प्रार्थना जरूर सुनेंगे और तुम्हारा सुहाग वापस जिंदा लौट आएगा। मुझे पूरा विश्वास है।
मेघना ऐसा ही करती है, लेकिन तभी उसे याद आता है कि उसके पास पहनने को साड़ी तो है ही नहीं। तभी सभी पशु पक्षी उसके लिए खूबसूरत खूबसूरत फूल तोड़कर लाते हैं और सभी तितलियां अपना पंख उसे दे देती है, जिसे गूंथकर मेघना की दादी एक jadui titli ड्रेस तैयार करती है।
यह ले मेरी बेटी, शिव शक्ति शायद यही चाह रहे थे। तू यह jadui titli ड्रेस पहनकर पूजा करे।
मेघना हरियाली तीज को वही jadui titli ड्रेस पहनकर हरितालिका तीज का व्रत रखती है, जिससे रवि कोमा से वापस लौट आता है। उसके बाद उसे अपनी गलती का एहसास होता है और वह मेघना को हर खुशी देने का वादा करता है जो एक पति अपनी पत्नी को देता है।